तो गाइस जिसका ताइंतजार वो फाइनली हमारे इंडियन बाइक्स ड्राइविंग 3D गेम में फाइनली आ चुका है गाइस तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फाइनली हमारे इस न्यू अपडेट में स्कॉर्पियो और स्कॉर्पियो S11 के साथ अल न्यू बाइक्स को एड़ कर दिये गए हैं और यहां पर आप लोग देख सकते हो कैसे मैं अपने स्कॉर्पियो क्लासिक कार में बैठ कर सारे गाउं को घुम रहा हूँ लेकिन नहीं तो गाइस अगर आप लोगों को स्कॉर्पियो कार्स और सारे बाइक्स के चीट कोड चाहिए तो ये वीडियो आप लोगों को पूरी एंड तक जरूर से देखना पड़ेगा तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं तो चलो भई देख अपने क्या करता है तो गाइस जैसे मैंने गेम को अपडेट करके ओपन कर लिया मेरे सामने दिख चुके है एक निव आप्शन जिसका नाम है चैलेंज और यहां पर आप लोग देख सकते हो कुछ सेटिंग्स भी एड़ कर दिये गए हैं यहां पर आप लोग देख सकते हो कंट्रोल में स्टेरिंग टच सब कुछ और यहां पर एक निव आप्शन है कैमरा डिस्टेंस तो गाइस चलिए बढ़ते हैं हमारी निव टॉपिक के ओड़ जिसका आप लोग बहुत से इंतजार कर रहे हैं जो की है हमारे चीट कोड तो गाइस चलिए श्टार्ट करते हैं हमारी पहली चीट कोड के साथ जो की है हमारी स्कॉर्पियो क्लासिक का जिसका कोड है ट्रिपल त्री ठीक है समर्या और यह रही हमारी स्कॉर्पियो एस लेवन का कोड जिसका कोड है ट्रिपल फोर और हमारे सामने आज हैं स्कॉर्पियो एस लेवन तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो Scorpio Spawn हो चुके हैं और हम इसका Color Change करेंगे हमें मालूम नहीं पढ़ रहा कौन सा Scorpio है और कौन सा Scorpio S11 हम Scorpio S11 का Color Change करते हैं ब्लैक कलर में Change करते हैं यह बड़ी अच्छी बात कही है तो गाइस चलिए हम Next Code की ओर चकते हैं जो की है हमारे चार बाइक के तो चलो हमारी फर्स्ट बाइक है Yamaha VMAX जिसका Code है ट्रिपल लाइन और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो Yamaha VMAX हमारी Next Code है Yamaha FZ10 का जिसका Code है ट्रिपल एट ठीक है समरिया Next Code है Ducati D.I.W.L. जिसका Code है ट्रिपल सेवन ठीक है समरिया और यह है हमारी लाश्ट कोड बनाली TNT की जिसका Code है ट्रिपल सिक्स ठीक है समरिया और इसी के साथ खतम होती है आज की Code की बात क्या आपको मजा आया? मजा आया ओ और यहां पर आप लोग देख सकते हो Scorpio प्लस All Bikes का Full View बट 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 यही नहीं अभी और सुनिये और मैंने आप लोगों को वीडियो के पहले में सेटिंग के आप्शन में चैलेंग का आप्शन दिखाया था और यह रहा वो चैलेंज वो है Mega Ramp वाव वेरी डेंगराश तो गाइस यहां पर आप लोग देख सकते हो मैंने अपने गेम को चालू कर लिया है Mega Ramp को और इधर आप लोग देख सकते हो कैसे animation है और यहां पर हम लोग इस गाड़ी पर Mega Ramp को पार करने वाले हैं एक बार Beautiful और यहां पर आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से आप लोगों को Ramp को पार कर लेना है तो फाइनली गाइस हम Ramp के end के पास पहुंच चुके हैं और इस new update में बस इतना ही था गाइस अगर आप लोगों को यह वीडियो थोड़ी से भी अच्छी लगी तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब, कमेंट जो मन चाहिए वो कर देना गाइस और हमारे new update में बहुत-बहुत से changes भी आ सकते हैं हमारे रोहित भाई ने भी बताया है यह तो latest news है और अगर आप लोगों ने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो एक बार ज़रू से check out कर देना और हमारी 1K सब्सक्राइबर जल्दी से जल्दी complete करने के लिए आप लोगों का बहुत-बहुत शुक्रिया गाइस तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाइ गाइस